दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित astrologer. आज हम बात करेंगे आपका सोमवार यानी कि 26 जो है फरवरी का मार्केट कैसा रहेगा। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि हमने आज के मार्केट के हाल देखे, मिक्स टू अप की जानकारी दी गई थी, उसी तरीके से आपका मार्केट चला और ऐसे मार्केट में लाभ या हानि जो है बहुत अधिक उठानी पड़ती है और अस्थिर मार्केट यह कहलाता है और ऐसे में कई बार काम करने पर भी हम लाभ नहीं ले पाते हैं, तो ऐसे मार्केट में काम करने से हमें निश्चित ही बचना चाहिए। तो जी हाँ दोस्तों, आगे हम देखेंगे कि आपके लिए राशिफल है, सोमवार को क्या होने वाला है, इसके बारे में आप लोगों को बतलाऊंगी। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। जैसा आप जानते ही हैं कि हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ share market के astrology में आप गोल्ड है, सिल्वर है, Nifty है, Nifty बैंक है, क्रूड ऑयल है, इनका दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन जान सकते हैं। और इसके साथ ही साथ जो है आप लेवल्स जान सकते हैं और कहाँ पे अप डाउन की स्थिति बन सकती है, योग भी आप जान सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, और डिस्क्लेमर पढ़ना आपके लिए बहुत अनिवार्य है और इसके साथ ही साथ सारी गणना astrology के बेस पे रहती हैं, यह बात आप विशेष ध्यान में रखें। तो जब भी मार्केट में काम करें, मार्केट का रुख जरूर देखें, अपने स्वविवेक का उपयोग जरूर करें। इसके बाद ही आप ज्योतिष की जानकारियों को देख सकते हैं कि हमारी सारी जानकारी astrology के बेस पर ही आधारित होती है। तो अब हम देखेंगे, जैसा कि आज के मार्केट के लिए जानकारी दी गई थी उसी तरीके से आपका मार्केट चला था मिक्स टू अप, लेकिन जो है बहुत अधिक हमको मूवमेंट नहीं देखने को मिला आज। अब हम देखेंगे कि सोमवार को क्या स्थितियां बन सकती हैं। तो जी हाँ दोस्तों, सोमवार के मार्केट के लिए यदि हम देखते हैं तो सोमवार का दिन रहेगा और उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा, कन्या राशि का प्रभाव पूरे दिन रहेगा। तो मेष लग्न की कुंडली आती है, चंद्र केतु का योग बना हुआ है और चंद्र केतु का योग भी मार्केट के लिए उतना अच्छा नहीं होता है, ये नेगेटिव की स्थिति भी बनाता है। इसके साथ यदि हम देखेंगे तो शनि, बुध और सूर्य का योग बन रहा है। यह त्रि, त्रि, तीन ग्रहों का जो योग बन रहा है यह भी कुछ शुभ फल नहीं देता है। अब हम देखते हैं कि आगे क्या स्थिति बना सकते हैं। तो यदि हम ग्रह के अनुसार गणना देखेंगे कि क्या स्थिति बन सकती है तो हम आप लोगों को आगे बतलाऊंगी। जैसा कि आज के मार्केट के लिए जो लेवल्स निकाले गए थे उनको भी मार्केट ने जो है निकाला, यानी कि मैंने Nifty के लिए जो दिया गया था बाईस हज़ार एक सौ अंठावन का टारगेट दिया गया था, तो इससे आगे भी आपका मार्केट डाउन में गया और बाईस हज़ार तीन सौ बारह दिया गया था, तो यहाँ पर ये पहला टारगेट मार्केट निकाल नहीं पाया। Bank Nifty के लिए जो है दोनों लेवल मार्केट ने निकाला, यानी कि हाई के सैंतालीस हज़ार दो सौ सैंतीस दिया गया था, वह भी निकाला और इसके साथ सैंता छियालीस हज़ार सात सौ पच्चीस दिया गया था, यहाँ तक भी आर आपका जो है मार्केट डाउन पे गया। इसी प्रकार से आज गोल्ड के लिए जानकारी दी गई थी कि तेज़ी होगी तो तेज़ी या मद्दी होगी तो मद्दी, और वह टाइम मैंने साढ़े तीन चार बजे का दिया था। वहाँ पर ग्रहों का विशेष परिवर्तन हो रहा था और उसके अनुसार देखा जाए तो आज गोल्ड के मार्केट में जो है ज़बरदस्त हमको तेज़ी देखने को मिली। बासठ हज़ार तीन सौ छियासठ तक का लेवल तो मैंने स्वयं निकाल कर दिया था, इसके आगे भी आपका थोड़ा मार्केट गया है और डाउन के लेवल्स भी मार्केट ने आज हमारे निकाला, यानी कि इकसठ इकसठ हज़ार आठ सौ उनचास यहाँ तक के लेवल को मार्केट ने निकाला था। और गोल्ड सिल्वर के लिए भी उनसठ हज़ार छः सौ पंचानबे मैंने दिया था डाउन के लिए, हाई के लिए सत्तर हज़ार चार सौ दस दिया था, तो इसके आसपास ही मार्केट देखा गया था। क्रूड ऑयल के लिए बतलाया गया था तिरसठ हज़ार दस, तो तिरसठ हज़ार सत्तर तक आपका मार्केट डाउन साइड गया और अप साइड के योग नहीं बन पाए, ना, ना मार्केट गया ही नहीं। तो जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार से एक astrology के बेस पर जो जानकारी निकाली जाती है वह बड़ी सटीक और साबित होती है। सोचिए दोस्तों, आपको यदि यह जानकारी मिल जाती है तो आपके लिए काम करना कितना आसान हो जाता है, क्योंकि ऐसी और कोई भी गतिविधि या टेक्निक नहीं है जिससे कि इतनी सारी चीज़ें जो है सही तौर पे जान जानी जा सकें। अब हम देखेंगे कि सोमवार के मार्केट में क्या हो सकता है और क्या आपका राशिफल सोमवार का रहने वाला है। तो सोमवार का यदि हम राशिफल देखते हैं तो मेष राशि वालों के लिए यदि हम देखेंगे तो मेष राशि वालों के लिए जो है हानि का योग बन रहा है, आप काम ना करें तो बेहतर रहेगा। वृषभ राशि वालों के लिए भी जो है पूर्ण लाभ का योग बन रहा है। मिथुन राशि वालों के लिए मिश्रित योग बन रहा है, प्रॉफिट मिलते ही मार्केट से बाहर हो जाएं। कर्क राशि वालों के लिए जो है लाभ का योग है, काम करके लाभ ले सकते हैं। सिंह राशि वालों के लिए भी लाभ का योग बन रहा है। इसके साथ कन्या राशि वालों के लिए हानि उठानी पड़ सकती है। तुला राशि वालों के लिए हानि का योग बन रहा है और आपका वृश्चिक राशि वालों के लिए जो है पूर्ण लाभ का योग बना हुआ है। धनु राशि वालों के लिए मिश्रित योग है, प्रॉफिट मिलते ही मार्केट से बाहर हो जाएं। और इसके साथ मकर राशि वालों के लिए जो है लाभ का योग बना हुआ है। कुंभ राशि वालों के लिए मिश्रित योग है, प्रॉफिट मिलते ही आप भी मार्केट से बाहर हो सकते हैं। इसके साथ मीन राशि वालों के लिए लाभ का योग बन रहा है। तो जिन भी राशियों को लाभ के योग बने हैं ऐसे सभी लोग जो है काम करके लाभ ले सकते हैं और जिनको हानि के योग बन रहे हैं ऐसे सभी लोग बहुत ही सोच विचार के काम करें। यह दोस्तों, जैसा कि मैं आपको हमेशा कहती हूँ, यह राशिफल 80% तक सही जाता है। अधिक सूक्ष्म प्रेडिक्शन आपको अपनी जन्म पत्रिका से करवाना चाहिए। यह दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र बहुत ही गहरा है और इसकी जितनी गहराई में काम किया जाए जाया जाए उतना ही कम है। गागर में सागर भरने के समान है और हम भी कोई बहुत बड़े ज्ञानी ज्ञाता नहीं हैं। एक छोटा सा अनुमान, एक अंदाज के तौर पे काम करते रहते हैं, जानकारियाँ बनाते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि मार्केट के लिए मैं आप लोगों को बतलाने वाली हूँ कि क्या जानकारी हो सकती है आपके मार्केट के लिए और यह सटीक निकलती हैं। यदि इनका बेस भी हमें मालूम हो जाता है तो हम आसानी से काम कर सकते हैं। तो अब हम देखेंगे कि सोमवार के मार्केट के लिए ग्रह जो स्थितियां बना रहे हैं उसके अनुसार, क्योंकि ग्रहों की जो है पोजीशन इस प्रकार से है कि वो एक तरफा फल अपना नहीं दे पाते कि यदि तेज़ी बन रही है तो तेज़ी ही तेज़ी और यदि मद्दी का योग है तो मद्दी ही मद्दी। इसी कारण से प्रेडिक्शन में भी जो है मतलब एक सा नहीं कहा जा सकता। तो ऐसे मार्केट में यदि हम सोमवार का मार्केट भी देखेंगे तो शायद ओपन आपका अपसाइड हो और उसके बाद फिर डाउन की स्थिति बने, फिर अप की इस थोड़ी कुछ स्थिति बने। इस मार्केट को हम यही कह सकते हैं कि मिक्स टू अपसाइड देखा जा सकता है। लेकिन दोस्तों जहाँ पर भी आपको लाभ प्रॉफिट मिले मार्केट में निकल जाइए, अधिक इंतज़ार मत कीजिए वरना आपको नुकसान ही उठानी पड़ सकती है। यही छोटी सी सावधानी आपको रखनी पड़ेगी। और, और जो यदि हम पॉइंट की बात करेंगे तो क्या आपका रजिस्टेंस बन सकता है, क्या सपोर्ट लेवल जा सकता है। तो यदि हम Bank Nifty के लिए देखेंगे दोस्तों तो बाईस हज़ार दो सौ बारह पर जो बंद हुआ था आपका मार्केट, इसी के आधार पर एक अनुमान कि बाईस हज़ार दो सौ छियासठ और बाईस हज़ार तीन सौ चौदह तक यदि हाई पे जाता है तो जा सकता है या रजिस्टेंस बना सकता है। इसके साथ यदि हम सपोर्ट लेवल देख सकेंगे तो यदि डाउन साइड जाता है तो बाईस हज़ार एक सौ पैंसठ और बाईस हज़ार बानवे तक यह सपोर्ट देखा जा सकता है। Bank Nifty के लिए छियालीस हज़ार आठ सौ ग्यारह पे ये बंद हुआ था और छियालीस हज़ार नौ सौ तेरह, सैंतालीस हज़ार पैंसठ और सैंतालीस हज़ार एक सौ सत्तर इसके रजिस्टेंस बन सकते हैं। इसके साथ डाउन के लिए यदि हम देखें डाउन साइड जाता है तो सपोर्ट लेवल जो बन सकता है छियालीस हज़ार सात सौ बारह, छियालीस हज़ार पाँच सौ पचास, यह देखा जा सकता है। लेकिन यह दोस्तों मैंने एक जो आपका मार्केट बंद हुआ उसी के अनुसार एक अनुमान के तहत यह जानकारी आपको दे रही हूँ। लेकिन आप जानते ही हैं कि हमारे कार्यालय से जो है आपका गोल्ड है, सिल्वर है, Nifty है, Nifty बैंक है, क्रूड ऑयल है, इनके जो भी लेवल निकाले जाते हैं, चाहे डाउन का हो चाहे अप का हो, वे बड़े सुपरहिट होते हैं। तो दोस्तों और क्या चाहिए, इतनी गणना के आधार पर भी यदि हम पचास साठ पॉइंट के अंदर काम करके बाहर हो जाते हैं और क्या चाहिए, लोग लोभ के कारण जो है अपना बना बनाया पैसा भी गंवा देते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, इस बात पर विशेष ध्यान में रखें और सोच विचार के ही मार्केट में हमें काम करना चाहिए। वीडियो जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।